Hello friends, welcome to the Parivartan Learning Center. तो MHT-CET 2022 exam के लिए फिजिक्स के लिए वेटेज क्या है, uh, कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, ये आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबको पता है, एलेवन जो है फिजिक्स एलेवन जो है ये टेन मार्क के लिए है और ट्वेल्थ का जो सिलेबस है फिजिक्स का ये फोर्टी मार्क के लिए है। ये टोटल कुल मिला के फिफ्टी मार्क है फिजिक्स के, ओके, और एक मार्क के लिए एक क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने जो रेफरेंस लिया है ये MHT-CET 2021 paper का मैंने यहाँ पर रेफरेंस लिया है और कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आते हैं आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो इससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं MHT-CET 2022 के लिए अगर आप सीरियसली करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए मैंने परिवर्तन बैच लॉन्च किया है। तो परिवर्तन बैच हम नून एकेडमी के ऊपर लेने वाले हैं और ये टोटल प्योरली मराठी में होगा ये परिवर्तन बैच। और मैं आपको फिजिक्स पढ़ाने वाला हूँ, MHT-CET का फिजिक्स का पूरा का पूरा सिलेबस मैं इस 45 डेज़ के क्रैश कोर्स में आपको मैं कंप्लीट कर मतलब करके देने वाला हूँ और आपका जो स्कोर है ये बढ़ाने में मैं मदद करने वाला हूँ। दोस्तों आ, मेरा जो लास्ट ईयर का जो टॉपर है MHT-CET का ये 99.52 परसेंटाइल है। तो पूरा का पूरा जो एट ईयर का जो एक्सपीरियंस है MHT-CET का तो आपको यहाँ पर मिलने वाला है। एंड एक्सपीरियंस के साथ दोस्तों पूरे के पूरे मराठी में आपके जो कंसेप्ट है ये क्लियर होने वाले हैं। तो नून एकेडमी पर हम परिवर्तन बैच लॉन्च करने वाले हैं। 10 अप्रैल से ये बैच लॉन्च हो जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड है तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक मैंने फर्स्ट कमेंट में दे रखा है या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। अगर आपको इस कोर्स के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर भी ले सकते हैं, जिसका लिंक मैंने या फिर जिसका जो व्हाट्सअप नंबर है ये मैंने फर्स्ट कमेंट में दे रखा है। तो दोस्तों यहाँ पर without wasting any time let's हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए एलेवंथ का जो मार्किंग सिस्टम है ये कैसा रहने वाला है। तो एलेवंथ के दोस्तों एट चैप्टर है, motion in a plane, motion in a plane से एक क्वेश्चन आने वाला है। Then laws of motion से दोस्तों नियर अबाउट दो क्वेश्चन आने वाले हैं। Then gravitation की अगर हम बात करें तो ग्रेविटेशन के ऊपर दोस्तों एक मार्क का क्वेश्चन आता है और कभी-कभी दो मार्क के लिए भी ये पूछा जा सकता है, दो भी क्वेश्चन आ सकते हैं। Then thermal properties of matter की अगर हम बात करें तो इससे भी दोस्तों एक क्वेश्चन आता है, साउंड से एक क्वेश्चन आता है, ऑप्टिक्स से दो क्वेश्चन आते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से एक क्वेश्चन आता है। जो एलेवंथ का इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है उससे एक क्वेश्चन आता है। एंड अगर हम यहाँ पर सेमीकंडक्टर की बात करें तो उससे भी एक क्वेश्चन आता है। तो ऐसे ही कुल मिला के आठ चैप्टर से दोस्तों यहाँ पर दस मार्क होते हैं, ठीक है। तो अगर हम ट्वेल्थ की बात करें तो ट्वेल्थ का जो वेटेज है ये बहुत बड़ा है, क्योंकि ट्वेल्थ का जो सिलेबस है ये सीईटी में लिए सीईटी के लिए फोर्टी मार्क के लिए आने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रोटेशनल डायनामिक्स जो कि बहुत ईजी चैप्टर है और बहुत तगड़ा भी चैप्टर है, बड़ा चैप्टर है रोटेशनल डायनामिक्स। तीन क्वेश्चन आएंगे यहाँ पर, ठीक है।
मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड से दोस्तों तीन क्वेश्चन आएंगे, तीन क्वेश्चन मतलब तीन mark. Kinetic theory of gases जो है ये तीन क्वेश्चन आने वाले हैं। थर्मोडायनामिक्स से तीन क्वेश्चन आने वाला है। अगर आप पहले चार चैप्टर अच्छे तरीके से करते हैं तो दोस्तों आपको ट्वेल्थ आपको ट्वेल्व मार्क यहाँ पर मिल जाते हैं। ऑसिलेशन से दो क्वेश्चन आने वाले हैं, सुपरपोजिशन ऑफ वेव से दो क्वेश्चन, वेव ऑप्टिक्स से यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं तीन क्वेश्चन आने वाले हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो कि ट्वेल्थ का है, यहाँ से दोस्तों तीन क्वेश्चन आने वाले हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी से दो question, magnetic field due to electric current इससे तीन क्वेश्चन, मैग्नेटिक मटेरियल से एक क्वेश्चन आने वाला है, दो तीन फॉर्मूले हैं और ये हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आ जाएगा, एक क्वेश्चन आता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की अगर हम बात करें तो my dear friends यहाँ पर तीन क्वेश्चन आते हैं, हर साल आते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से। एसी सर्किट से तीन क्वेश्चन आते हैं, मतलब EMI and AC circuit near about same ही है क्योंकि ओल्ड सिलेबस में एक ही था वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो ये छः मार्क का चैप्टर है, छः क्वेश्चन आते हैं। Dual nature of radiation matter से दो क्वेश्चन आते हैं, structure of atoms and nucleus से तीन क्वेश्चन आते हैं, सेमीकंडक्टर से एक क्वेश्चन आता है। तो ऐसे कुल मिला के दोस्तों ये फोर्टी क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो बारहवीं के फोर्टी क्वेश्चंस मतलब फोर्टी मार्क्स एंड एलेवेंथ के टेन मार्क, ऐसे कुल मिला के फिफ्टी मार्क होते हैं, ठीक है। और रही बात ये पीडीएफ की, ये पीडीएफ दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर अवेलेबल है, जिसका लिंक मैंने फर्स्ट कमेंट में दे रखा है। आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर मैं ये स्टडी मटेरियल जो है वहाँ पर मैं डालते रहता हूँ about the CET, okay. And ये जो न्यूज़ है या फिर ये जो <laughs> वीडियो है ये अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी फ़ायदा हो जाए, ओके। एंड अगला वीडियो मैं बायोलॉजी का वेटेज, केमिस्ट्री का वेटेज एंड मैथमेटिक्स का जो वेटेज है उसके ऊपर भी बनाने वाला हूँ। तो thank you, have a nice day, bye bye to all of you. And Parivartan app ज़रूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि परिवर्तन ऐप के ऊपर दोस्तों मैंने पूरे के पूरे एक एक चैप्टर के फाइव फाइव मॉक टेस्ट मैंने अपलोड किए हैं, तो वो आप दोस्तों फ्री में ही उसकी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। बायो के है, फिजिक्स के है, केमिस्ट्री के है एंड मैथ के भी है, ठीक है। एंड परिवर्तन बैच को भी आपको ज्वाइन करना है, क्योंकि हज़ार रुपये बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हज़ार रुपये में आप पूरे के पूरे जो कंसेप्ट है आपके लोकल लैंग्वेज मराठी में आप क्लियर करना मतलब करना करवाने वाले हैं, ओके, करने वाले हैं, ओके। चलो ठीक है, thank you, have nice day, bye bye to all of you.